तो गैस आज की वीडियो में क्या होगा अपनी जो जिमिनी के अलोई वील्स है वो लगेंगे इसमें यानि की थार में और थार के अलोई वील्स है वो लगेंगे इसमें यानि की थार में और थार के अलोई वील्स के साथ कैसी लगती है एंड थार जिमिनी के अलोई साथ कैसी इसमें ना 3-3 इंच के, तो लुक्स देखें किसके कौन से बढ़िया लगते हैं, हाला कि बाद में तो तारनी वाल हों, मैं बाद में इसके उसके पपे शेंज करा दूँगा, पर अभी फॉर टाइम बिंग हम लोग एक बाद ट्राइ करके देख रहे हैं, कौन से लाइविल् इस बाद बाद से लाइए, अपको यह वाली गाडी, जो है, यह देखें, कोई नी एक बाद स्टार्ट कर तू चले जाएंगे, स्टार्ट कर चले जाएगा, यह वाली गाडी अभी एकष्यू चलाएगा, और यह वाली तु मैं चलाई ही रहूं, निकल गें सारे डॉग, अब चलते हैं और देगे हम लोग एक ऐसी जगा टूंड रहे हैं जहां पे वो मशीन से प्रफर करके दो मेंट में करते हैं क्योंकि प्रोसेस थोड़ा से लंबा है तो टाइम भी लग जाएगा इसलिए यही प्रोसेस है भी हाल फिलल मन में ती ही है कि यह वाली मैं लग फटा फट एक बर सलते हैं ठीक है बागी अन्दाजन तो यही लगा रहा है मुझे कि भाई थार अच्छी लगेगी पर 18 इंच 18 इंच थार में छोड़े छोटे लगते हैं उसके लुक्स का है मेरेको दो पार्ट में वीडियो आईगी वापिस बता रहा हूँ कौनसी वीडियो कैसी आपको देख जाएगी इसके लुक्स दिखा देंगे फिर उसके भी लुक्स दिखा देंगे थोड़े बहुत सिनमाटिक शॉट्स इंजाई हो पाई तो तो अब ये गाड़ी नो नो डाउट अथी तो बहुत लगती है मुड़ते मुड़ते बगरे अभी आप देख लोगती कि क्या जबरदस्त लुक्स आ रहे है पर बस वह यह कि अब सेवन चीटर में अपग्रेड करना है गा तो फिर उस चक्कर में जो है मैं इसका अपना अप अब यह निकल गिये गाड़ी अपनी यहां से दिख रही होगी आप लोगों को और दोनु लेके जा रहा हूँ मैं क्योंकि आप उपग्रेड कराते हो तो होता ही है कमफर्ट के मामलिक में जो है थोड़ा सा है आप लोगों को कम्प्रोमाइज करना पड़ सकते है क्योंकि एक कमपनी जो आपको 15 इंच दे रही है और इसके बाद आप लोग इसमें 18 इंच लगवा रहे हो तो फिर वो डिफरेंस और दिक्कत है वो आजाती है नमबर भी इसका कली ज इस पर इसके होलो टो पूछर आप चोल पड़ नव कर लोगो बिदे कर्वा देख लेए कंकाझा व्याभ वख क मैं आप कर दो करने पे यह इस्से पूछल आप में पूछ मैं यह ए तो ऐसी लुलत सा हे चला जा जा एक्तो भी अगर आपकी काड़ी मोडिएड हो तो आपको थोड़ा सा सतर करना चाहिए अब कहने की बात तो यह भी है कि दो बात चीद करवा कर चुड़वा लो या फिर जो भी है पर फिर क्यों बेफाल तुमें उड़ता तीर रेने वाला शौक नहीं पालतना चाहिए कि भाई अगर मालो आप छुड़वा सकते हो पैसे देगे चाहिए जो भी करवा के वो सारी चीजी नहीं करा अंची मेरे साव ठीक है अब जो एक बर पास में पूछ लेते हैं इंसे पूछें कितना टाइम लगे अगर जयादा टाइम बताएंगे तो देखते हैं वाकी मेरे स संथ साइकल वाले बताएं जिनके बस मशीन है तो वो फटाफट कर देते हैं as expected और अगर आपको यात होगा आप मेरे पुराने सब्स्राइबर होगे तो अपनी सब्स्रिफ्ट के अलाउई वील चोरी होए थे वो भी हमने संथ साइकल वाले पर जाके करवाए थे और एक ब इंधरेन कॉछम और नहीं हो इस होटी है से कि इस इसबी अंश्याश भर देना है के अन चीज खोटी चाय पड़ी क्या के बंनाना पड़ता है यूड लोगों थोलिए पाझ आवह गे पर लेके अपनी गाड़ी को तादरी गेट की तरफ से लेके जाना पड़ेगा इसने तो कर दिया मना मत आना भाई शिचे कभी भी मिवाने वाला कोई भी हो तो गाई आप एक बार थार आगे लगा रहे हैं और इसके टायर इसमें हो जाएगा तो देखते हैं दोलों सेम में आपको बता तो दिया ही था कि सेम अनका टायर साइस वगर सब कुछ सेम ही हैगा तो वह चीज के लिए अभी एक बर आगे लगा है और दूप होता है इसमें भी 15-20 मिनट बैठना पड़ा एक बार तो मेरा मन कर गया कि रहें दर नहीं करवाता है तो फिर में को आचल अब थार के टायर इतर यह दिखे रहोंगे आपको फुरेंट वाले खोल दिये और भाई से बोलूगा कि एसट निकालके उसमें लगाते ताकि रिकॉर्ड रहे है ना यह चीज है क्योंकि भाई इसके ना एक तो टायर डिफेक्टिव हो रहे हैं तो रीजन यह है कि भाई जैसे यह तो पिछे लगा दे ना उसमें ठीक है हाँ यह निकाले पीछे लगा दे ना ताकि रिकॉर्ड रहे कौन सा पीछे उससे ही हो जाएगा कि जैसे शेंसर की भी दिक्कत होगी ना फिर अगर आगे शेंसर है तो अगर बहुत दिन पहले लोग ने बिरसे बोला था ता पाद आज टाइम मिल गया था तो आगी लेकर इधर अपनी जिमनी तयार उन लग रही है यह रा टायर इसका और इधर जो है थार में लगया है थोड़ा इतना दिखाते हैं क्योंकि थोड़े चूटे लग रहे हैं और एक बर लग जाते हैं फिर देखते हैं वह रैंबो व लग रहे हैं जाएगी कौन सी समझ में आ रहे हैं वह जाए जिमनी वाले जाद सही लग रहे हैं इसमें मजा के भार भी जादा आगे चोड़े जाद ओ भाई जी यार वह भाई पर पोटी कर जी कोई बैद नहीं ठीक है अब एक बर यह टकस देते हैं अब फिर माबको डिर लग रहे हैं तो यहाँ पर लगए हैं अपने दोनों टायर्स एक यह पीछा लग गया है और वो सेम आगे भी लग गया हैं यहाँ पर एक बर उतर जाती है गाड़ी फिर उसके बाद हम लोग इसको लेके चलेंगे घर की तरफ वहाँ पर आपको अच्छे से समझाऊंगा और दिखाऊंगा कि कैसे लगे हैं कैसे लगे हैं अब तो काफी जादा स्पेस रह गया है उनके बीच में तो 18 इंच तो अगर आप लोग सोच रहो मत जाना 18 इंच में और फिर गुद्दी आपको बहुत बढ़ी करवानी पड़ेगी क्योंकि यह तो इतने समझ में आ रहे डारेक फिटमेंट भी हो सकती थी बड़ ठीक है इतना क्यों मेरे को टेंपरेरी तो रखना यह पर में नहीं रखना और यहां से शॉक्कर वगरा के आलाद भी देख लो एकदम बढ़िया है वही तिक्कत में आई है तो इसमेना भी थार में हलका फूल का भारी फील आ रहा बहुत प्यास लग रही है सेगेंड ऑब्सर्वेशन जो मेरी वील्स के बाद ड्राइविंग में आई है वही है कि कमफर्ट की अगर हम लोग बात करें तो स्टॉक अलाई वील्स का जो कमफर्ट होता है वो काफी जादा होता है अगर थोड़ा भी अप्ग्रेड करने की सो लगा लिया तो उससे थोड़े सब एक्स्टर होगे है अब फाइनली वो टाइम आगया जब मेरे को आपको लुक्स दिखाने इसके कल वाली वीडियो में आपको जिमनी के लुक्स दिखाएंगे और जिमनी सामने चलने लग रही है तो मैं जादा से जूम इन करनी रहा हू कल जिमनी के दिखाएंगे ठीक है वाई अब बड़ा जटकाया और उसमें लगगी अपने गाड़ी यह भाई भी देख रहा है इस पड़ तो नहीं है गाड़ी का नहीं पड़ा तो नहीं है बहुत बहुत ही जौदा जट्टा ता जगड़ा था और एक चीज तो है जैसे तो विट जितनी काम होती है तो जाधा कमफर्ट होता है न टायरों में यह चीज है इसमें यह है कि जिमनी में कमफर्ट था उन टायरों में थार का अब बात करते हैं कि अपनी थार कैसी लग रही है तो प्रेसेंटिंटिंग यून वन टू तो हेर इस आर थार विद क्या ब अब यार नाम बोल गया जिमनी फाइडोर के अलावी वील्स के साथ काफी छोटे लग रहे हैं मैं जानता हूँ और इस पे बिल्कुल भी सूट नहीं कर रहे हैं इस पे सूट करने का इन नाम तक नहीं ले रहे हैं रीजन बींग कि मज़ आजाएगा और जितने भी मेरे जिमनी वाले भाई है ना वो जब देखेंगे यूँ कहेंगे कि भाईया क्या चीज बनाती गतर तो संडे स्पेशल व्लॉग रखेंगे हम लोग मंडे को एक आया जिसमें दोनों गाटी को कंपारिशन करूंगा साइड वाई साइड वाई साइड तो वह मैं कल रिगॉड कर लूँ मोशली बठा है यहां से आप लोग देख सकते हूँ इस प्रकार के जो कुछ लुक्स है अपने थार फाई डोर सारी थार अपने जोंसी यहां से सेम लगा लो और कमफर्ट होगे रहे कि बात करूं तो नो कमफर्ट हिंडर बस यह है कि थोड़ी से अब चौड़े हो गए है यहां से और मेरे को इतने परसनली चौड़े नहीं पसंद थार में रीजन बिंग कि इसमेरे मैंने तीन इंच के स्पेसर लगवा रगे यहां से दिखाऊं मैं आपको तो इसको तीन इंच के स्पेसर लगें यहां पर इसके बाद इतने चौड़े लग रहे हैं और इसमें जरुत नहीं थी इतने पर फिर मेरे को भी पर्मेनेंट रखने ही नहीं थे तो मैंने स्पेसर हटवाई नहीं और मैंने आज़र टेस बड़ा नहीं रखूंगा मैं इस वीडियो को आई होप कि आप लगों आज की जो वीडियो है वो पसंद आई हो कैसी लगी अपनी गाड़ी मुझे कमेंट से जुरू लिखके बताना पागे मिलते रहेंगे आप से आई सुट लग बाबाई और धनेवाद